ED biased है यानि कि ED पक्षपात कर रही है ये बात हम नहीं कह रहे हैं बलकि CM केजरिवाल के मामले में ट्रायल कोट ने कही आकर कोट ने इतनी बड़ी बात क्यों कही आईए बताते हैं कोट ने इडी के गवाहों की विश्वसनियता पर सवार उठाया तो ED का जवाब सुनिये बयान लेने के लिए जमानत और माफी का लॉलिपॉप दिया जाता है जाच एक कला है ये सुनते ही जच साहिबा थोड़ी देर रुकी और फिर कहा ऐसे तो किसी के खिलाफ कलात्मक धं से रेकॉर्ड से हटा कर किसी को भी फसाया जा सकता है कोट ने ये भी नोट किया कि CM केजरिवाल के खिलाफ ED ने लॉलिपॉप देकर बयान लिया है कोई सबूत या कोई मनी ट्रेल है ही नहीं अब इस लॉलिपॉप की कहानी भी सुन लीजिए ये है मोधी का दोस्त NDA का सा संसद मगुंटा रिड्डी पहले ED ने PMLA के सेक्शन 50 में दो बार इसके बयान लिये पर इसने अपने बयान में CM केजरिवाल के खिलाफ कुछ नहीं कहा तो ED ने इसके बेटे को गरफतार करके 5 महीने जेल में तरपाया और तब मगुंटा को उसके बेटे रागम रिडडी क की जमानत का लॉली पॉप दिया और मोधी ने मगुंटा को संसद की सीट का लॉली पॉप दिया मगुंटा रिड्डी नालच में आ गया और इसने तीसरा बयान बेकसूर CM के जरिवाल के खिलाफ दे दिया और इस फरजी लॉली पॉप वाले बयान पर ED ने एक चुडे हु कोई CM को गिरफतार कर लिया इतना ही नहीं जब ED के केस में CM के जरिवाल को सुच्ग्य कोर्ट से जमानत मिलने की संभावना थी तब सीवियाई में भी इसी वर्जी का वहाँके बयान पर ED की जेल से ही CM के जरिवाल को गिरफ्तार कर लिया ताकि CM केजरिवाल एडी के केस में जमानत लेकर बाहर ना आ सकें किसी भी हाल में CM केजरिवाल को जेल में रखने की ये हड़ बड़ी ये घबराहट बता रही है कि मोधी सत्ता का सबसे बड़ा डर सिर्फ केजरिवाल है